आए आज के वचन में जाए और छोटी दुआ करके प्रभु के वचनों से हम कुछ बातों को सीखे और फिर हम आज आपके लिए दुआ करने वाले हैं। प्रभु आपको भी नेक्स्ट लेवल अभिषेक में लेकर जाए। आमीन। आए प्रार्थना करें। प्यारे खुदावंद, हम प्रभु यीशु के नाम से प्रार्थना करते हैं, हमें आप तैयार करिए, हमें अगले पड़ाव में जाना है प्रभु, अगले अभिषेक की ओर बढ़ना है प्रभु जी। जो भी पाया है सामर्थ वो काफी नहीं है। हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम में हमारा प्याला उमड़ जाए, हमारी कलीसिया में अभिषेक उमड़ जाए, ताकि वो अभिषेक बहे बाहर की ओर, वो अभिषेक बहकर अहमदाबाद में जाए, गुजरात में जाए, गुजरात के हर एक गांव में जाए, अहमदाबाद के हर एक छोर पर जाए, दुखी लाचार गरीब बंदीवास में जो है उन हर एक तक ये अभिषेक बहता जाए और वे यीशु मसीह के नाम से आजाद करे जाए। प्रभु मेरी दुआ है, हमें इसके लिए क्या करना है आप हमें बताइए। पवित्र आत्मा आप हमसे बात करिए, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। जितने आप बीमार हो, तकलीफ में हो, या तो फर्स्ट टाइम आए हो, आप थोड़ा समय वेट करना, हम आपके लिए दुआ करेंगे और आप अपनी चंगाई को, छुटकारे को लेकर जाओगे। आप खाली हाथ नहीं जाओगे। आप थोड़ा समय वेट करिए, बैठिएगा। प्यारो, जैसे हमने बताया कि अब ये मूवमेंट को, ये अभिषेक को हमें अगले पड़ाव में ले जाना है और अभिषेक को हमें पाना है और सामर्थ को हमें पाना है। अब ऐसी सामर्थ हमें चाहिए जो हमारे बोझों के सामने लड़ने के लिए हमें ताकत प्रदान करे। आमीन, हालेलुया। हमारा शत्रु होता है गोलियाथ जितना, लेकिन हमारा अभिषेक होता है चींटी को हटाने का, तो उससे नहीं होगा काम। हमें गोलियात के सामने लड़ने के लिए गोलियात को हराने वाला अभिषेक चाहिए। अब बाहर से कितने कदावर हो वो मायने नहीं रखता, आपके पास कितने पैसे, ज्ञान है, बुद्धि है, कुछ मायने नहीं रखता। आपके अंदर अभिषेक परमेश्वर का कितना है वो मायने रखता है। हालेलुया। और वो अभिषेक में, मतलब प्रभु की सामर्थ में आप बढ़ोगे, प्रभु के अनुग्रह में आप बढ़ोगे, उस हर एक पहाड़ को जो आपके जीवन में खड़े हैं आप मुंह होते हुए, निकलते हुए, हटते हुए देखोगे। आमीन। अद्भुत गवाहियों को बनते हुए देखोगे। तो मुझे अगले पड़ाव में अगले अभिषेक को पाने के लिए करना क्या है? नेक्स्ट लेवल अभिषेक के लिए सब कुछ हमें नेक्स्ट लेवल करना पड़ेगा।
सब कुछ अगले स्तर का करना पड़ेगा। आमीन। जो अभी तक हम करते आए वो काफी नहीं है अगला अभिषेक पाने के लिए। अगला अभिषेक अगले लेवल का सेक्रीफाइस मांगेगा। नेक्स्ट लेवल का अभिषेक नेक्स्ट लेवल का बलिदान मांगेगा। आमीन। नेक्स्ट लेवल का अभिषेक नेक्स्ट लेवल की विश्वास योग्यता मांगेगा। नेक्स्ट लेवल का अभिषेक नेक्स्ट लेवल की पवित्रता मांगेगा। नेक्स्ट लेवल का अभिषेक नेक्स्ट लेवल की आज्ञाकारिता मांगेगा। नेक्स्ट लेवल का अभिषेक नेक्स्ट लेवल की वफादारी मांगेगा प्रभु के साथ और अपने अगुवों के साथ। हालेलुया। और वो नेक्स्ट लेवल के अभिषेक के लिए जो भी नेक्स्ट लेवल का हमें चाहिए उसके लिए हम आज से प्रिपरेशन शुरू करेंगे। आमीन। आज हम दुआ करेंगे अगले लेवल के अभिषेक के लिए, अगले लेवल की जो प्रिपरेशन है वो करने के लिए प्रभु हमें बल दे। आमीन। प्लेन हमें जंबो जेट लैंड करवाना है तो रनवे भी इतना मजबूत होना चाहिए। हालेलुया। सामर्थ हमें जबरदस्त चाहिए तो हमारा आत्मिक जीवन भी जबरदस्त चाहिए। हम आशा नहीं रख सकते हमारा कमिटमेंट, हमारी वफादारी प्रभु की ओर न हो और हमारे जीवन से पहाड़ हट जाए। हमारी आज्ञाकारिता, बोलिए मेरे पीछे पीछे, अगले लेवल का अभिषेक पाने के लिए मुझे अगले लेवल की विश्वास योग्यता उत्पन्न करनी है, अगले लेवल का सेक्रीफाइस देना है, अगले लेवल की पवित्रता में जीना है, अगले लेवल की आज्ञाकारिता में जीना है, अगले लेवल की संगति करना है, अगले लेवल का बाइबल पढ़ना है, अगले लेवल की वफादारी रखनी है प्रभु से। हालेलुया। एक संडे आए, दो संडे बंक मार दिया, फिर हम बोले अगले लेवल का अभिषेक, अगले लेवल का अभिषेक कुछ नहीं होगा। उन सिंसियर लोगों को हम अगले लेवल के अभिषेक के लिए आग, लेकर आगे बढ़ेंगे, जो अगले लेवल में जाने के लिए कीमत चुकाने के लिए तैयार है अगले लेवल की। अगर आप केजी में क्लियर नहीं कर रहे, आप टेंथ पास नहीं कर पाओगे। आप अभी वफादार नहीं हो, अगले लेवल के लिए कैसे वफादार हो पाओगे? हमें दो बातें करनी है प्यारो। ट्रेन रुकेगी नहीं, हम वेट नहीं करेंगे कि आपको एक साल दे कि आप अभी के लिए अभिषेक के लिए ही वफादार बनने में एक साल बिता दो और एक साल के बाद हम आगे मुंह हो।
हम वेट नहीं करेंगे, हम अगले पड़ाव के लिए आगे बढ़ते जाएँगे और जितने लोग अपने आप को अगले पड़ाव के लिए तैयार करते जाएँगे हमारे साथ साथ उनको हम आगे लेकर चलते जाएँगे। आप बाकी के लोग आप प्रयत्न करते रहे इस पड़ाव में विश्वास योग्य बने रहने के लिए, केजी पास करने के लिए, उसके बाद पहली पास करने के लिए और उसके बाद दसवीं तक हम आपको जरूर ले जाएँगे। आमीन। लेकिन अभी हम प्रार्थना और आशा और विश्वास यह बात के लिए लिए हुए हैं कि हमें अगले पड़ाव में जाना है, क्योंकि इस पड़ाव पर हमें रुक कर काफी बड़ी ब्लेसिंग को, काफी बड़े प्रभु के काम को रोकना नहीं है। अगर हम इस पड़ाव में रुक गए, अभी जो हो रहा है उससे संतुष्ट हो गए, तो बड़ी बड़ी ब्लेसिंग्स को हम नहीं देख पाएँगे जो हमें देखनी है प्यारों। आमीन। आपको अगर बड़ी आशीष चाहिए, बड़ा अभिषेक चाहिएगा, बड़ी आशीष चाहिए, बड़ा सामर्थ्य चाहिए प्यारों। हालेलुया। प्रभु का वचन कहता है यहोवा को ढूंढो और यहोवा की सामर्थ को भी ढूंढो। यहोवा को हमने ढूंढ लिया, प्रभु को हमने ढूंढ लिया, लेकिन उसकी सामर्थ को भी हमें पाना है। आमीन। परमेश्वर के दासों ने, चेलों ने यीशु को पा लिया था, यीशु के साथ साथ चले, लेकिन प्रभु ने उनको क्या बोला? जब तक सामर्थ नहीं आती आगे नहीं बढ़ना। तुमने मुझे पा लिया है, आपका रिलेशन मेरे साथ है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगले पड़ाव के लिए, अद्भुत कामों के लिए जो मैं करने जा रहा हूं, उसके लिए आपको सामर्थ की जरूरत है। आमीन। सिर्फ यीशु को पा लिया वो काफी नहीं है, उससे बड़ी बड़ी गवाहियों को आप नहीं देख पाओगे। यीशु को भी पाना है और उसकी सामर्थ को भी पाना है। आमीन। सिर्फ सामर्थ के पीछे भी मत भागिए, सामर्थ आपको स्वर्ग में नहीं ले जाएगी, अभिषेक स्वर्ग में नहीं ले जाएगा, यीशु स्वर्ग में ले जाएगा। लेकिन अगर यीशु के साथ उसकी सामर्थ नहीं है लाइफ में, तो ये लाइफ नर्क जैसी बन जाएगी। भले यीशु आपके जीवन में है, उसकी सामर्थ को भी हमें पाना है, उसके सामर्थ को हमें अपने जीवनों से बहने देना है, है ना। कई विश्वासी है यीशु को पा लिया लेकिन हारा हुआ जीवन जीते। कई विश्वासी है यीशु को पा लिया लेकिन जीवन में रोने धोने के अलावा कुछ नहीं है, क्योंकि उनमें वो अभिषेक नहीं है जो 25 किलो के बाट उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए समर्थ हो। उनका अभिषेक छोटा है अभी, बच्चे जैसा, और वो बड़ी डंबल्स उठवाना चाहते हैं।
कई विश्वासी लोग यीशु को पा लिया, सामर्थ को नहीं पाया। प्रभु ने उनको चेलों को कहा, जब तक सामर्थ नहीं पाते आगे नहीं बढ़ना। आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो तो यीशु के साथ साथ उसकी सामर्थ को भी पाना पड़ेगा। Hallelujah, hallelujah. जब चेलों को प्रभु यीशु ने अभिषेक दिया, तीन बार प्रभु ने उनको अभिषेक दिया था। यूहन्ना 20 और 22 हम पढ़ेंगे। यूहन्ना 20 और 22, यूहन्ना 20 और 22 फटाफट रखिए। यह कहकर उसने उन पर फूका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो। यूहन्ना 20 और 22 में यहां पहली बार पवित्र आत्मा को उन्होंने पाया। बोले पवित्र आत्मा को पाया किसने? चेलों ने। अब उसके बाद क्या करना था? उनको यीशु को वफादार रहना था ताकि अब वो सामर्थ में बढ़ते जाए। और फिर क्या हुआ? प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय और प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय और चौथी आयत, फटाफट जल्दी करिए। वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें, उन, उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। पहली बार पवित्र आत्मा पाया, फिर बोले सामर्थ को पाया। और ये जो सामर्थ थी वो बोलने की सामर्थ थी, वो अन्य अन्य भाषा में बोलने लगे। और ये सामर्थ पाने के द्वार, द्वारा उनकी हिम्मत खुल गई, वो प्रचार करने लगे, दूसरों को प्रभु का वचन सुनाने लगे। और उसका परिणाम यह आया, अ, प्रेरितों के काम दो थर्टी सेवन में लिखा है, अ, तब सुनने वाले के हृदय छिद गए और पतरस और प्रेरितों से पूछने लगे, भाइयों हम क्या करें? ये सामर्थ को जब उन्होंने पाया तब उनके हृदय छिद गए और वे जब प्रचार कर रहे थे लोग प्रभु के पास आने लगे, हम क्या करें? वे पश्चाताप करने लगे। उन्होंने बपतिस्मा लिया लोगों ने। कब? जब दूसरी सामर्थ को पाए। बोले दूसरी सामर्थ को, दूसरे अभिषेक को। वो अभिषेक क्या लाया उनके जीवन में? वो अभिषेक के द्वारा उनको बोलने की हिम्मत मिली। पहले पतरस ने नकार कर दिया था यीशु को, लेकिन अब उसके अंदर सामर्थ आ गई है और वो सामर्थ से भरकर अब प्रचार कर रहा है और लोगों के हृदय छिद जाते हैं, लोग प्रभु के पास आते हैं। कई बहनें बोलती है, मैं ब-, मेरे हस्बैंड को बहुत बोलती हूँ, तू दारू छोड़ दे, छोड़ दे, नहीं छोड़ रहा। आप जब अभिषेक के साथ बोलोगे आपके शब्दों में सामर्थ होगी। Hallelujah, hallelujah. वो कहता है मैं बॉटल तो कभी नहीं छोड़ूंगा, तुझे छोड़ दूंगा, बाकी बॉटल कभी नहीं छूटेगी।
ऐसे कई बहनें आए, हमने बोला परमेश्वर आपके हस्बैंड को ये बॉटल ऐसी भुला देगा फिर से उसे याद नहीं आएगी। हालेलुया। जब प्रार्थना करी उनको, उनके लिए, जो हस्बैंड बोल रहा था बॉटल कभी नहीं छूटेगी, तुझे छोड़ दूंगा, उसको बॉटल प्रभु ने ऐसी भुला दी, उसके वाइफ आश्चर्यचकित हो गए, बोल रहे कि अब वो बॉटल को हाथ भी नहीं है, हाथ भी नहीं छू रहे। हालेलुया। आपके बोलने में सामर्थ क्यों नहीं है? क्योंकि हमें सामर्थ चाहिए, वो सामर्थ हमें नहीं है। आप बोल रहे यीशु मसीह के नाम से ये हो जाए, वो हो जाए। यीशु मसीह का नाम आप ले रहे हो, लेकिन उसकी सामर्थ को आपने पाया? उसके नाम की सामर्थ को आपके जीवनों में से बहने दी? हमने तो ऐसे कई दरवाजे बंद करके रखे कि वो सामर्थ अंदर से बहे ही नहीं। कई पाप रूपी दरवाजे, वफादारी में कमी रूपी दरवाजे, परमेश्वर की आज्ञा नहीं पाल, आज्ञा का नहीं पालन करने रूपी दरवाजे, व्यसन रूपी दरवाजे, पाप रूपी दरवाजे ऐसे बंद करके रखे कि वो सामर्थ्य यीशु के नाम की हम में से बहे ही नहीं। जब आप वो दरवाजों को खोलोगे, वो सामर्थ बहना शुरू होगी और तब परिवर्तन आप जीवनों में देखोगे। हालेलुया, हालेलुया। यीशु के नाम में सामर्थ है, लेकिन क्या आपने उसकी सामर्थ को पाया है, बहने दिया है उसकी सामर्थ को अपने जीवन से, या दरवाजों में बंद करके रखा है पाप रूपी दरवाजों में? हमें उस सामर्थ को अधिक बहने देना है। उसे कहते हैं अगले पड़ाव में जाना, अगले लेवल में जाना और दरवाजों को खोलना। पवित्र आत्मा आपके लिए मेरे जीवन के हर एक द्वार को खोलता हूँ, हर एक क्षेत्र को खोलता हूँ, कोई कमरा मेरे जीवन में बाकी न रहे। और तब पवित्र आत्मा का और अभिषेक आप में भरता जाएगा, सामर्थ बढ़ती जाएगी। आपके ये कहने से दरवाजे खुलेंगे और वो सामर्थ आपके जीवनों में बहना शुरू हो जाएगी। Hallelujah, hallelujah. फसल हमें खेत भरकर चाहिए और सामर्थ हम बूंद बूंद बहा रहे हैं। बूंद से खेत नहीं भरने वाला, ना ही बड़ी फसल को हम पाने वाले। अगर बड़ी फसल खेत में चाहिए तो हमें बोरवेल चाहिए, पूरी नदी लानी पड़ेगी। हमें नदी को बहाना पड़ेगा और सामर्थ को चाहिए, और सामर्थ को चाहिए। आमीन, हालेलुया। आपके जीवन में अभी भी पहाड़ नहीं हल-, हिल रहे, आपको और अभिषेक चाहिए। आपको अभिषेक के नेक्स्ट लेवल में जाना ही पड़ेगा, तो ही आप अपने जीवनों में बड़े कामों को देख पाओगे। प्यारो, यहाँ मत ठहर कर रही है। क्या आप हारा हुआ जीवन जीना चाहते हो? क्या आप रोने धोने वाला जीवन जीना चाहते हो? क्या ये मसीह जीवन को आप ऐसा जीवन बदा-, बनाना चाहते हो लोग आपकी ओर देखे और कहे बेचारा बेचारी, ये सब छोड़ दिया इसलिए ये इसकी हालत देखो।
आपकी और हमारी हालत इसलिए ऐसी होगी क्योंकि हमने यीशु को तो पा लिया लेकिन उसकी सामर्थ को नहीं पाया। पाया तो थोड़ी पाया, बूंद जितनी, बूंद जितने पानी से हम पूरे खेत भर के फसल पाना चाहते हैं। आपको पूरे की पूरी पवित्र आत्मा की नदी की जरूरत है और सामर्थ की जरूरत है और अभिषेक की जरूरत है। तब आप बेचारे बनकर नहीं रह, रह जाओगे। लोग आपको, रोग, लोग आपके ऊपर तरस नहीं खाएंगे। लोग आपको देखकर आश्चर्यचकित हो जाएंगे, ओह ये यहां थी, ये हालत में, ओ यहां आ गई। वो अभिषेक है जो हर जुए को, बंधनों को तोड़ता है। आमीन। जितना अभिषेक आपने पाया पिछले कुछ संडे से, आपके ऊपर हाथ रखा जा रहा है, अभिषेक किया जा रहा है, क्या किया जा रहा है। दो बातें आपको करनी है नेक्स्ट लेवल में जाने के लिए। पहले तो जितना मिला है उससे संभालो, उससे गवाओ नहीं। ऐसा ना हो जो थैली में हॉल है ऐसे हम हो, यहां से भर कर जाए, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे तक तो आधा अभिषेक गवा दे। पापों में जाकर, प्रभु की आज्ञा नहीं मानकर, बाइबल नहीं पढ़कर, प्रभु में नहीं जुड़े रहकर, वो स्रोत है अगर उससे जुड़े नहीं रहोगे तो अभिषेक नहीं रहेगा प्यारो। पहली बात आपको करनी है वो अभिषेक को संभालो, तब जाकर ये अभिषेक ग्रो होगा। नहीं तो पाते जाओगे, खाली होते जाओगे, पाते जाओगे, पाप में जाओगे, समाधान करोगे, अभिषेक खाली। बढ़ेंगे कब? वो अभिषेक को बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना? बढ़ाना है। दो बातें करें, जो पाया है उसे संभालो। बहुत ही वो प्रेशियस है आपके जीवनों के लिए, वो बड़ा परिवर्तन ला सकता है प्यारो। विश्वास करिए हमारे शब्दों का। ये जो गवाही आप देख रहे हैं वो कुछ भी नहीं है प्यारो। आपके हर एक के जीवन में बड़ी बड़ी गवाहियों को आप देखोगे। अगर इस अभिषेक को जो आप पिछले कुछ दिनों से पा रहे हो उसको संभाल कर रखोगे, ऐसे एज ए प्रेशियस आपके, आप, आपके पास जो सबसे मूल्यवान है ऐसी चीज के रूप में आप उसे संभाल कर रखोगे और फिर नया पाओगे तो वो बढ़ेगा। हालेलुया। जो है उसे गवाते जाओगे, गवाते जाओगे तो नया नहीं बढ़ पाएगा। नया पाया फिर गवा दिया, नया पाया गवा दिया, वो बढ़ेगा नहीं। अगर बढ़ना है, जो मिला है उसे संभालो और फिर नया पाओ तो वो बढ़ता जाएगा। हालेलुया। चेलों ने दूसरी बार जब सामर्थ मिली उनको, पवित्र आत्मा का अभिषेक पाया, तब बोलने की सामर्थ थी और थोड़े-थोड़े काम उन्होंने करना शुरू किया। और उसके बाद, उसके बाद तीसरी बार प्रभु ने उनको अभिषेक किया। प्रेरितों के काम चार और इकतीस, वहां लिखा है जब वे प्रार्थना कर चुके तो वह स्थान जहां वे थे हिल गया। हालेलुया। तीसरे अभिषेक में लिखा है वो स्थान हिल गया। बोले वो स्थान हिल गया।
क्या आप चाहते हो शैतान के घड़ों को हिलाया जाए जो आपके जीवन में सालों से है? अगर आप कुछ हिलाना चाहते हो, आपको next to next to next level में जाना पड़ेगा। एक के बाद एक पड़ाव पार करना पड़ेगा, अभिषेक में बढ़ते जाना पड़ेगा। हालेलुया। पहली बार अभिषेक पाया, पवित्र आत्मा पाया, चेलों ने कुछ नहीं किया था। दूसरी बार अभिषेक पाया, घर से बाहर निकले, हिम्मत आ गई, अब प्रचार कर रहे हैं, लोगों के हृदय में काम हो रहा है, उनका बोलना सामर्थ्य से बढ़ चुका है, अब उनका बोलना खाली खाली नहीं रहा। हालेलुया। और अब जब तीसरी बार उनके ऊपर सामर्थ आई, तब पूरा घर हिल जाता है। हालेलुया। ओ रिबेना मारा लाबा शुखोरे, वो लेवल तक हमें पहुंचना है प्यारो। छोटे मोटे अभिषेक से हम काम चलाने वाले नहीं हैं, छींटे पाकर हम कूदने वाले नहीं हैं। हमें तो पूरी बारिश चाहिए पवित्र आत्मा की, हमें तो पूरी नदी बहानी है जो इस कलीसिया के होकर अहमदाबाद में बहे, गुजरात में बहे, गुजरात के गांव-गांव तक जाए, लोग आकर छुटकारा बने। मैं कहता हूँ, प्रभु ने मुझे ये कहा, मैं HOUSE OF PRAYER की कलीसिया अगर वे गंभीर रहे इस अभिषेक के विषय में, उनको मैं लाइट हाउस बनाऊंगा इस गुजरात की कलीसियाओं के लिए। इस गुजरात की कलीसियाएं सीखेगी इस कलीसिया से, यहां कुछ हो रहा है, यहां कुछ चहल पहल हो रही है। हम कीमत चुकाने के लिए तैयार है प्यारो, हम कीमत चुकाने के लिए तैयार हो। क्या आप तैयार हो? नेक्स्ट लेवल का अभिषेक नेक्स्ट लेवल की वफादारी मांगेगा, नेक्स्ट लेवल की पवित्रता मांगेगा। छोड़ दीजिए अभी भी वो पाप जो आप लेकर चल रहे हैं प्यारो। जब हम आपके लिए दुआ कर रहे हैं प्यारो, हमें प्रभु से कहना पड़ता है, प्रभु अब मैं नहीं देखूंगा, हमारी भेड़ों को ये पाप करते हुए मैं नहीं देख पाऊंगा। प्रभु हमें क्लियर कट जैसे पिक्चर चलती है वैसे बताते हैं कुछ कलीसिया की भेड़ों के विषय में। हम आंखें खोल देते हैं, प्रभु मैं नहीं देख पाऊंगा। ऐसे ऐसे पापों में आप आगे बढ़े हो प्यारो, छोड़ दीजिए प्यारो, छोड़ दीजिए। अगर नेक्स्ट लेवल में जाना है, आपका जीवन नर्क जैसा बनाना या आशीषित बनाना आपके हाथों में है प्यारो। आप प्रभु से कहिए, प्रभु नेक्स्ट लेवल की पवित्रता, नेक्स्ट लेवल की वफादारी, नेक्स्ट लेवल की आज्ञाकारिता मुझे चाहिए। मैं जितना अभिषेक है उसमें संतुष्ट नहीं रहना चाहता। अगर आप गंभीर नहीं रहोगे प्यारो, अगले कुछ समयों में कुछ लोग जो गंभीर होंगे वह कहाँ पहुंच जाएंगे? आप वहां के वहीं यही स्टेशन पर खड़े होंगे, सिर्फ आपके मुंह से कंप्लेन निकलेगी, पास्टर दुआ करो ये तकलीफ है, पास्टर दुआ करो ये समस्या है।
आपको वो व्यक्ति बनना है जो रोने धोने वाला हो, या वो व्यक्ति जो सामर्थ्य से बढ़ता जाए बढ़ता जाए, इतना भरे, अपने प्रश्नों को हिला दे, अपने जीवन से पहाड़ों को हिला दे, अपने जीवन की समस्याओं को हिला दे। शैतान जो आपको हिलाता है, आपका हिलाने का टाइम आ गया है प्यार। उसको अभिषेक से भरिए भरिए। हर संडे आइए भूख के साथ, जल्दी आ जाइए, दुआ में बैठे, उपवास के साथ आए, वीकडेज में उपवास करे और ज्यादा समय प्रभु के चरणों में बिताए। प्रभु से कहिए प्रभु और भरना है, और भरना है, और भरना है, और भरना, और भरना। और जब वो सामर्थ में आप बढ़ते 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 जाओगे, यहां तक आप पहुंचोगे, वो सामर्थ को आप पाओगे जो सब कुछ हिला डाले। हालेलुया। अभी तक भले आपसे पत्ता भी नहीं हिला, आने वालों, आने वालों आने वाले दिनों में अगर गंभीर रहोगे, बहुत कुछ आपके हाथों से प्रभु करेगा। हालेलुया। हमारी कलीसिया का बच्चा अभी तो उसको विश्वास में आए एक साल भी नहीं हुआ। एवरी संडे ले हैंड रिसीव करता है, सामर्थ्य से बढ़ता है, घर जाता है, सिंसियर है, हम देख रहे हैं। और एक दिन मुझे मैसेज करके कहता है, पास्टर जी मेरी मम्मी को तक, तकलीफ हो रही थी, मैंने दुआ करी, पता नहीं वो ऐसे कांपने लगी और एकदम से पता नहीं क्या हो रहा है उसे, पूरे शरीर में जैसे करंट लग रहा हो ऐसा हो रहा है। वो पूछ रहा है मुझे, क्या ये अच्छी साइन है? मैंने बोला ये पवित्र आत्मा का अभिषेक है। Hallelujah, hallelujah. आप यहाँ भर भर के जाते हो, वो आग है प्यारो, और वो आग अपने घरों में, परिवारों में, जॉब के स्थलों में, बिजनेस में, हर जगह पर आप बहाओगे जब आप लेकर जाओगे। अगर वो छोटा लड़का अभी तो विश्वास में आए कुछ समय हुआ है, वो अभिषेक को पा पाकर अब अपने मम्मी के लिए दुआ कर रहा है जो ऐसे बंधनों में सालों से थे, और उसकी दुआ से वो छुट रहे हैं प्यारो। ये अभिषेक बहुत कुछ कर सकता है। आप जो लेकर जा रहे हो वो बहुत ही प्रेशियस है, उसे संभाले और उसमें बढ़े। बोले मुझे जो अभिषेक मैंने पाया है उसको संभालना है और उसमें बढ़ना है। अगले अभिषेक के लिए मैं गंभीर रहूंगा। जो मैंने पाया है वो मैं न खो दूं, उसे संभालूं और नया पाता जाऊंगा। Hallelujah, hallelujah. आप अगर यहां आए, अभिषेक को पाया, और फिर मंडे अपनी सहेलियों से, फ्रेंड्स से ऐसे मिले जो गाली गलौज करते, गंदी बातें करते, आपका अभिषेक कम होता जाएगा। प्रिजर्व करिए अपने अभिषेक को। यहाँ से आए, अभिषेक को पाया, शाम को बैठकर सासू बहू की सीरियल देखने बैठ जाओगे, अभिषेक कम हो जाएगा, आप कुछ नहीं हिला पाओगे। प्रिजर्व करिए और ज्यादा पाए। बोलिए मुझे संभालना है और ज्यादा पाना है। यहाँ अभिषेक को पाया, पीछे मत बोलना, यहाँ अभिषेक को पाया और घर जाकर बीड़ी सिगरेट पियोगे, गुटखा खाओगे, अभिषेक गवाओगे। और पाना है तो जो है उसे तो संभालिए और फिर नया पाते जाए। एवरी संडे आइए, भरिए भरिए भरिए, इतने फूल हो जाओगे। दाऊद कहता है मेरा प्याला उमड़ पड़ा है। हालेलुया। वो उमड़ेगा अभिषेक, वो बहेगा। आपके साथ खड़े रहने वाले लोग ब्लेस होंगे, आपका परिवार आशीषित होगा। हालेलुया। आप जहां जाओगे आप गवाहियों को लेकर आओगे। प्यारो प्यारो अभिषेक को प्रिजर्व करें, संभालिए, गवाइए नहीं। मूल्यवान है प्यारो, बहुत ही मूल्यवान है। इन लोगों ने जब तीसरा अभिषेक पाया, वहां लिखा है वे जहां इकट्ठे थे वो जगह हिल गई और वे पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो गए और परमेश्वर का वचन सुना, सुनाते रहे। और रिजल्ट क्या आया, वहां लिखा है तीसरे अभिषेक के बाद प्रेरित बड़ी सामर्थ्य से प्रभु यीशु के जी उठने की गवाही देते रहे। बोले बड़ी सामर्थ, बोले बड़ी सामर्थ। हालेलुया। पहले लिखा था पवित्र आत्मा ने जैसे उन्हें बोलने की सामर्थ दी, वहां नाप नहीं लिखा है, दी सामर्थ। लेकिन तीसरी बार क्या लिखा है, बड़ी सामर्थ। हालेलुया। यहां पर लिखा है प्रेरित बड़ी सामर्थ से प्रभु यीशु के जी उठने की गवाही देते रहे और उन सब पर बड़ा अनुग्रह था। प्रेरितों के काम 4:33 में लिखा है तीसरे अभिषेक के बाद प्रेरितों के हाथों से बहुत चिन्ह और बहुत अद्भुत काम लोगों के बीच में दिखाए जाते थे और वे सब एक चित होकर सुलेमान के ओसारे में इकट्ठे हुआ करते थे। हालेलुया। प्रेरितों के हाथों से अद्भुत काम होने लगे। अद्भुत काम देखना चाहते हो प्यारो, अभिषेक में बढ़ो। जितना बढ़ोगे एक समय आएगा आप अद्भुत कामों को देखोगे। अभी तक नहीं देखा है, फिक्र मत करो, निराश नहीं होना है। अपने आप को जांचिए, मैंने कहा अभिषेक को गवाया है, इस अभिषेक को मैंने संभाला नहीं है।
जहां जांचिए अपने आप को और वो पापों को दूर करिए। नेक्स्ट लेवल में जाए वफादारी में परमेश्वर से, नेक्स्ट लेवल में पवित्रता में जीवे जिए, नेक्स्ट लेवल में आज्ञाकारिता में जाए। प्रभु ना बोलता है तो नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे जो सामर्थ्य अभिषेक मिला है उसे संभालना है और नया पाते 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 जाना है। हालेलुया। जांचते रहे अपने आप को, प्रभु के चरणों में बैठे बैठिए, उपवास करिए, बढ़िए अभिषेक में। नेक्स्ट लेवल में हमें ले जाना है आपको और हमें खुद जाना है, ताकि यहां जो लिखा है वो हम देख पाए। प्रेरितों के हाथों से बहुत चिन्ह और अद्भुत काम लोगों के बीच दिखाए जाते थे। अद्भुत काम हम देखने जा रहे हैं, लेकिन उसके लिए जो प्रिपरेशन है, तैयारी है, उसका ये समय है। आप क्या तैयारी के लिए तैयार हो? ये तैयारी का समय कठिन हो सकता है प्यारों, लेकिन आपको पूरा वफादार रहना है प्रभु से। अभी कुछ नहीं देख पाए कोई बात नहीं, अभी गवाहियां नहीं खड़ी हुई कोई बात नहीं, अभी कुछ द्वार नहीं खुले कोई बात नहीं, अपना आप को प्रोत्साहित करिए। अभी मैं ये परिस्थिति को हिला नहीं पाया क्योंकि मेरे पास उस लेवल का अभिषेक नहीं है, लेकिन मैं बढ़ूंगा अभिषेक में, जो अभिषेक पाए उसे संभालूंगा और नया पाता जाऊंगा, पाता जाऊंगा, पाता जाऊंगा। और एक समय आएगा मैं ये पहाड़ को कहूंगा उखड़ कर समुद्र में जागिर, और ये मेरी बड़ी समस्या मेरे जीवन से दूर हो जाएगी। हालेलुया। जॉब के द्वार बंद है, खुल जाएंगे। बिजनेस में स्ट्रगल है, दूर हो जाएगी। बीमारी है, दूर चली जाएगी। कर्जा है, दूर चली जाएगा। आपको कि प्रभु अपने खुद का घर देंगे। हालेलुया। अभी नहीं हो रहा है कुछ, कोई बात नहीं, उसका मतलब है और नेक्स्ट लेवल में जाना है। उसका मतलब है अभी जो भी पाए है वो काफी नहीं है। उसका मतलब है हमारे पास सिर्फ 500 ग्राम उठाने की ताकत है, हमें 25 किलो उठाने की ताकत को भी पाना बाकी है। आमीन। और अपना आप को प्रोत्साहित करे, डेडिकेट करे, समर्पित करे और अधिक प्रयत्न करे और अधिक वफादार बने, आज्ञाकारी बने, पवित्र जीवन जिए, उपवास करे, प्रार्थना करे। हालेलुया। आप जितना प्रभु के साथ जुड़े रहोगे वो श्रोता और भी बहता जाएगा। आमीन। प्यारो, हमने दाऊद के विषय में सीखा था, उससे भी परमेश्वर ने तीन बार अभिषेक किया। हमने आपको सिखाया था, जब पहली बार अभिषेक किया गया, प्रभु ने, प्रभु के दास ने हाथ रखा और बोला, तू राजा बने उसके लिए मैं तेरा अभिषेक करता हूं। वो राजा नहीं बना था। उसके बाद उसे वफादार रहना था। उसने क्या किया, जो अभिषेक मिला था उससे संभाला, बहुत अच्छे से संभाला, कुछ भी गलत ना हो जाए, कहीं पर गलती ना कर दो। सावचेती से जिया, एक एक कदम उसने केयरफुली लिए।
प्रभु से पूछता था, प्रभु मैं ये करूं, प्रभु मैं ये ना करूं, तू मुझे बता प्रभु। अभिषेक के विरुद्ध नहीं बोलता था, हाथ नहीं उठाता था। प्रभु जैसे गाइड करता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, और एक समय आया उसने सेकंड अनॉइंटिंग पाया। दूसरा सैमुअल दो और चार घर जाकर पढ़िए, हम नहीं अभी पढ़ते हैं। और वहां उसे अभिषेक किया गया और वो एक राज्य पर राजा बन गया। हालेलुया। अब उसने इतना अभिषेक पा लिया था वफादारी में चलने के द्वारा कि उसे एक राज्य मिल गया। आपने कुछ वफादारी में जिए, अभिषेक को पाकर उसे संभाला। जितना अभिषेक था उससे हो सकता है एक गवाही बनी हो। जितना अभिषेक आपने पाया उससे हो सकता है कोई छोटा बंधन टूटा हुआ हो, कोई छोटा काम हुआ हुआ हो, वो काम से अपने आप को प्रोत्साहित करिए। अगर ये छोटा अभिषेक, ये एक दो महीने के अभिषेक पाने के द्वारा ये काम हुआ मेरे जीवन में, अगर मैं इसमें चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, अगर नेक्स्ट अनॉइंटिंग मैंने पा लिया, अभिषेक पा लिया, बोलिए सम, सम, समझे कितना बड़ा काम हमारे जीवन में हो सकता है। हालेलुया, हालेलुया। दाऊद जो मिला था उसके प्रति विश्वास योग्य रहा, उसे एक राज्य पर राजा बना दिया गया, फिर भी वो विश्वास योग्य रहा। और तीसरा अभिषेक पाया, दूसरा सैमुअल पांच और तीन में, और फिर वो पूरे इज़राइल जो राज्य था, देश था, उसके ऊपर राजा बन गया। हालेलुया। पहली बार जब उस अभिषेक किया गया वो राजा नहीं बना, जबकि अभिषेक किसके लिए किया गया था? राजा बनने के लिए। एवरी संडे आपको अभिषेक किया जाता है, क्यों? अभिषेक आपके जीवन में जो भी जुए बंधन है थोड़े, आपके जीवन में अद्भुत काम करे, चाहे आत्मिक जीवन हो, चाहे आपकी जॉब हो, चाहे आपकी कोई भी जीवन का क्षेत्र हो। मान लीजिए अभी तक जो हुआ है वो थोड़ा है या तो कुछ नहीं हुआ है, कोई बात नहीं, अब नेक्स्ट लेवल में जाइए और आगे बढ़िए और सामर्थ को पाइए। जब दाऊद वो जो पाया था उसमें वफादार रहा, जब आप एवरी संडे जो पाते उसमें वफादार रहोगे, एक समय आएगा नेक्स्ट लेवल का अनॉइंटिंग प्रभु आपको देंगे। और जब वो नेक्स्ट लेवल का अनॉइंटिंग पाओगे, एक राज्य दाऊद को तब मिला जब उसने दूसरा अभिषेक पाया। आप जब नेक्स्ट लेवल के अभिषेक में जाओगे, हो सकता है अभी तक जो नहीं देखा उसमें से कुछ अद्भुत काम आप वो समय आप देखो, फिर भी आप विश्वास योग्य रहोगे, उसमें बढ़ते जाओगे, बढ़ते जाओगे, बढ़ते जाओगे, केयरफुल रहोगे, तीसरा अभिषेक मिलेगा, चौथा मिलेगा, पांचवा मिलेगा। Hallelujah, hallelujah.
दाऊद का जब तीसरी बार अभिषेक हुआ तब वो पूरे राज्य का राजा बना, जिसके लिए पहली बार उसे बोला गया था कि तू राजा बनेगा। एकदम से राजा नहीं बन गया था। और उसके समय में प्यारा बहुत ही, उसके जीवन में बहुत ही कठिन पड़ा हुआ है। एक समय ऐसा हुआ उसका सब कुछ लूट लिया गया। पहला सैमुअल तीस निकाले, तीसवा अध्याय। पहला सैमुअल तीसवा अध्याय और छठवीं आयत। पहला सैमुअल तीस और छह, वहां लिखा है, और दाऊद बड़े संकट में पड़ा क्योंकि लोग अपने बेटे बेटियों के कारण बहुत शौकित होकर उस पर पथराव करने की चर्चा कर रहे थे, परंतु दाऊद ने अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण करके हियाव बांधा। यहां पर कुछ शत्रु आकर दाऊद के परिवार के लोगों को और पूरा उसका जो राज्य था उसमें जो कुछ था, जितने भी उसके बीवी बच्चे थे, सब कुछ वो लूट कर ले जाते हैं। और जब दाऊद अपने नगर में आता है, वो देखता है मेरा सब कुछ लूट लिया गया, बीवी बच्चों को शत्रु उठा लिया, उठा कर ले गया, सब कुछ लूट कर ले गया। और वहां लिखा है दाऊद भी इतना रोया कि उसने उसके उस उसमें ताकत नहीं रही थी अब ज्यादा रोने की। इतना बड़ा संकट उसके ऊपर था और लोग उसके विरुद्ध खड़े हो गए, लोग उसे पत्थर से मारने वाले थे, लेकिन दाऊद ने अपने आप को याद दिलाया, हियाव बांधा, मैं परमेश्वर का अभिषिक्त हूं, मैं अभिषिक्त हूं, मैं हार मानने वाला नहीं हूं। इस समय में मैं प्रभु के विरुद्ध कुड़कुड़ाहट नहीं करने वाला, मैं इस समय में मेरा अभिषेक गुमान गंवाने वाला नहीं हूं। मुझे बढ़ना है प्रभु में, तो मैं इस समय में भी वफादार रहूंगा, भले ये समय कठिन है, भले मेरा सब कुछ लूट लिया गया, मैं लेकिन फिर भी वफादार रहूंगा। उसने अपने आप को प्रोत्साहित किया, दाऊद निराश मत हो, तो अभिषेक थे परमेश्वर का, तुझे आगे बढ़ना है, लड़ अपनी परिस्थिति से। और वहां लिखा है वो प्रभु, प्रभु से हियाव पाकर, बल पाकर शत्रु से लड़ने गया और जो भी उसका लूट लिया गया था वो सब कुछ वापिस ले आया। हालेलुया। जब निराशा आए, ये मत पूछो मैंने अभिषेक पाया था, संडे प्रार्थना भी करी गई थी, नेक्स्ट लेवल अभिषेक फायर कहाँ है? शैतान कान में आकर कहेगा कहाँ है, कुछ देख तो नहीं पा रहा। उसको जवाब दीजिए, ऐसी आग उतरने वाली है, सब कुछ भस्म कर देगी।
वो मैं प्रभु का बेटा बेटी हूँ जो उसके द्वारा अभिषेक किया गया है। और प्रभु का वचन कहता है भजन संहिता 89 में, शत्रु उसे तंग करने न पाएगा। शैतान को कहिए तू मुझे तंग नहीं कर पाएगा, तेरा कोई अधिकार नहीं है। मैं विजय को पाऊंगा, मैं विजय को पाऊंगा। जो आज मेरे पास नहीं है, छीन लिया गया है, गवा दिया है, वो सब कुछ मैं वापस लेकर आऊंगा। हालेलुया, हालेलुया। निराश नहीं हुआ दाऊद, अपने आप को प्रोत्साहित करते रहना प्यारो। निराशा के समय में भी यहाँ से अभिषेक पाकर जाओ, हो सके घर में घर में झगड़ा हो जाए, यहाँ से अभिषेक पाकर जाओ, हो सके ऐसा कुछ उटपटांग शैतान करे, आप निराश हो जाओ, लेकिन अपने आप को बल देना, हिम्मत देना। तो अभिषेक प्रभु का बेटा है, बेटी है, तू हारने के लिए पसंद नहीं करा, करा गया है। अभिषेक है, तू सामान्य व्यक्ति नहीं है। तेरे जीवन में विजय को यह अभिषेक लेकर आएगा। ऐसे कठिन हालात में दाऊद ने अपना अभिषेक नहीं गवाया कुड़कुड़ाहट करके। हालेलुया। हाथ उठाए और कहिए, कोई भी परिस्थिति में मैं ये अभिषेक को जो मैंने पाया है संभाले रखूंगा और इससे बढ़ाऊंगा, कुड़कुड़ाहट नहीं करूंगा, ना ही प्रभु से प्रश्न करूंगा। मैं अपने आप को हियाव देता रहूंगा, अपने आप को प्रोत्साहित करता रहूंगा और मैं बड़े विजय को लेकर आऊंगा, क्योंकि मैं प्रभु का अभिषेक्त बेटा बेटी हूं। अगर विश्वास करते हो तो बोलिए आमीन। आखिरी गवाही अपोस्टल अंकुर नरूला जी की देखकर मैं आगे दुआ में जाना चाहता हूं। थे इतना सब कुछ करने पर भी वो पहाड़ नहीं हटा, उसका भी फायदा मुझे मिला। कैसे? वो कहते हैं ये डिप्रेशन के हालात में जब डिप्रेशन के अटैक उनको होते थे, मानसिक रीति से इतने उदास, डिप्रेस, निराश हो जाते, नींद नहीं आती उनको, तब वो वचन लेकर बैठ जाते और बोलते हैं मैं पाँच-पाँच घंटे बाइबल पढ़ता था, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ ये एक ही चीज थी बाइबल पढ़ना, जिससे मुझे मेरे डिप्रेशन के समय में राहत मिलती थी। हालेलुया। वो कहते हैं कि मैंने छः-छः घंटे दुआ करना शुरू किया, सॉरी छः-छः घंटे बाइबल पढ़ना शुरू किया, अनॉइंटिंग ऑयल लगाता और छः-छः घंटे बाइबल पढ़ता। और कहते हैं कि हर पाँच दिन में मैं बाइबल पूरा कर देता था, हर पाँच दिन में, क्योंकि सिर्फ बाइबल पढ़ने के द्वारा ही उनको मानसिक निराशा में, डिप्रेशन के हालात में शांति मिलती थी। और जब वे पाँच दिन में बाइबल पढ़ते गए, पूरा करते गए, वचन इतना उनके अंदर समा गया, उनके पास हर एक चीजों के लिए वचन रहता था। कोई भी जीवन का प्रश्न बोल दो, इतना वचन उनके अंदर समा गया था, हर एक प्रश्नों के लिए वो वचन बता, बताने लगे।
कुछ लोग उनको डांटने लगे, अगर चर्च जाएगा रिश्तेदार छोड़ देंगे, शादी कौन करवाएगा। लेकिन उन्होंने अभिषेक में बढ़ना जारी रखा। लोग प्रश्न पूछ रहे थे, डांट रहे थे, उनके फैमिली वालों ने पास्टर्स को जाकर डांटा जहां ये कलीसिया में जा रहे थे कि अगर मेरा बेटा आपकी कलीसिया में आया तो हम आपको मारेंगे। इतनी खराब अवस्था में अपोस्टल अंकुर नरूला जी बढ़ते गए। एक ही ध्येय, एक ही मकसद, वो अभिषेक को मुझे पाना है, वो नेक्स्ट लेवल अनॉइंटिंग को मुझे पाना है जो मेरे इस पहाड़ को हटा दे। एक समय आया, यही चीज छह छह घंटा बाइबल पढ़ना उनके जीवन में डिलीवरेंस लाया। वो डिप्रेशन की बीमारी से आज़ाद हो गए। आज पूरी दुनिया में प्रभु लाखों लोगों के बीच उनका इस्तेमाल कर रहा है। Hallelujah, hallelujah. जब एक व्यक्ति नेक्स्ट लेवल अनॉइंटिंग के लिए फाइट करता है, आज हजारों लोग उसकी ब्लेसिंग को पा रहे हैं। आप फाइट करोगे, डटे रहोगे, विश्वास योग्य वफादार बनकर मांगते जाओगे, मांगते जाओ, कुछ नहीं दिख रहा। दाऊद के समान निराश हो जाओगे, शायद लोग आपके विरुद्ध खड़े हो जाए, लेकिन डटे रहोगे, मांगते जाओगे, डटे रहोगे, मांगते जाओगे, बढ़ते जाओगे, एक समय आएगा वो पहाड़ हट जाएगा। ये आपका अभिषेक अब बड़ा हो चुका होगा, आपका अभिषेक अब वो गोलियात से ज्यादा ताकतवर हो चुका होगा। Hallelujah, hallelujah. लेकिन एक बात हमें करनी है, डटे रहना है, निराश नहीं होना है, फाइट देनी है। मैं पाऊंगा वो अभिषेक जो मेरे पहाड़ों को हटा दे, उसके बगैर मैं चैन की नींद नहीं लूंगा। जितना उपवास करना पड़े करूंगा, जितना नेक्स्ट लेवल का सेक्रीफाइस करना पड़े करूंगा, जो भी प्रभु छोड़ने को बोले छोड़ूंगा, ये पाप वो पाप वो बहन वो सहेली वो दोस्त, प्रभु मैं छोड़ूंगा, जो भी करना पड़े वो करूंगा, लेकिन इस अभिषेक को संभालूंगा और नया पाता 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 जाकर एक दिन अभिषेक में इतना बढ़ूंगा, मेरे जीवन के हर पहाड़ यीशु मसीह के सामर्थ्य में मेरे जीवन से हट जाए और बड़े विजयों को नसीब मैं पाऊंगा। वो अभिषेक, जब वो आ-, अभिषेक आप पालोगे, वो अभिषेक आपके परिवारों में भी काम करेगा, आपके परिवार के लोगों में भी काम करेगा, वो बहेगा। हालेलुया। अपने स्थान पर खड़े हो जाए।